हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज भी हम लोग दो मैकबुक का कंपैरिजन करने वाले हैं और काफी बड़ा आई ओपनर ये वीडियो रहना चाहिए। मुझे पता नहीं इसका आउटकम क्या होगा, क्योंकि अभी जो मैकबुक मैं कंपेयर करने वाला हूँ ये brand new seal pack condition में है। और लास्ट वीडियो में हमने M1 Pro और M2 Pro 16 inches को कंपेयर किया था और मैंने आपको वहां पे शो भी किया था क्यों M1 Pro जो है, ये आउटकम जो वीडियो का निकल के आया था वो ऐसा था कि क्यों M1 Pro जो है नाइन्टी थाउजेंड चीप होने के बावजूद ज्यादा वैल्यू फॉर मनी है M2 Pro के मुकाबले। उस वीडियो में मैंने आपको बोला था कि मैं M1 Max जो है जो three lakh thirty thousand rupees का आता है, लेकिन एक लाख रुपए के डिस्काउंट में मिल रहा है, तो वो भी मैं लेने वाला हूं क्योंकि उसमें बत्तीस जीबी रैम है, वन टेराबाइट हार्ड डिस्क है, थर्टी टू कोर का जीपीयू है और काफी ज्यादा बेनिफिट्स है, तो वो मैं लेके आ गया हूं। ये है two lakh twenty nine thousand वाला M one Max chip वाला मैकबुक प्रो सिक्सटीन इंचेस, जिसकी अनबॉक्सिंग आपके सामने ही करूंगा और उसके साथ इसी को कंपेयर करेंगे हम M2 Pro के साथ जो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड का आ रहा है, मतलब उससे ये थर्टी थाउजेंड चीप है, लेकिन Specifications जो है कुछ बढ़ के मिल रहा है हमको, तो क्या ये वर्थ it है या नहीं ये चेक करना है हमको। तो ये होता है एप्पल की ओरिजिनल पैकेजिंग, जहाँ पे मैकबुक आपको अंदर जो है सेफ एंड सिक्योर मिलता है। आईपैड के लिए भी ऐसी पैकेजिंग आती है और इसको आप बिना जो है किसी सीजर के या नाइफ के ऐसे ओपन कर सकते हो। और फिर उसके बाद आप इस तरीके से इसका पर्दा ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपका मैकबुक रखा आपको मिलेगा। और यहाँ पे बैक साइड से आप इसको देख सकते हैं, कंप्लीटली सील्ड पैक इस तरीके से ही आपको मिलेगा जब आप ऑर्डर करेंगे। और यहाँ पे नीचे इसके सारे Specification भी लिखे होते हैं और इसका जो एस के you number है Z one four V zero zero one zero H है, तो इससे आप इसके Specifications का पता लगा सकते हैं। बत्तीस कोर का जीपीयू है, थर्टी टू जीबी रैम है, वन टीबी हार्ड डिस्क है। और यहाँ पे ये जो पुल टैब है इसको खींच के हम इसको प्रॉपरली अनबॉक्स कर सकते हैं। ये एप्पल की सील होती है जिससे आपको पता चल सकता है कि ये brand new seal pack product है। और एक और सील यहाँ पे इसके नीचे भी होती है, तो इसको भी इस तरीके से पुल करके हम पेयर कर लेंगे। अब यहाँ पे इसका जो अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस है ये कोई शेयर करने वाला नहीं, क्योंकि सब मैकबुक का वही रहता है, तो मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। सीधा सिंपल अनबॉक्सिंग आपके सामने जो है इस तरीके से कर लेता हूँ। यहाँ पे ये जो कवर है ये साइड में गया और यहाँ पे हमारा जो मैकबुक है M1 Max वाला वो रखा हुआ आपको देखने मिलेगा इस तरीके से। और बॉक्स के अंदर का भी सामान बिल्कुल सेम ही होता है, वही ब्रेडेड वाली मैगसेफ केबल और ये 140 वॉट का चार्जिंग अडेप्टर जो M1 Pro और M2 Pro में भी आपको देखने मिलेगा सेम टू सेम। अभी M1 Max वाला जो मैकबुक है मेरा नया वाला, इसको मैं ओल्ड वाले से फटाफट सेटअप कर लेता हूँ। एक केबल के जरिए से या वायरलेसली भी आप कर सकते हो, बहुत ही ईजी है। जब आप नया मैकबुक सेटअप करेंगे सारे स्टेप्स आपको फॉलो करने होते हैं। उन लोगों के लिए बता रहा हूँ जिन लोग फर्स्ट टाइम मैकबुक बायर्स है या फिर सेकंड टाइम भी खरीद रहे हैं पर उनको पता नहीं सेटअप कैसे करना है, विंडोज से मैक से आप इस तरीके से सेटअप कर सकते हो, उसको सारा डेटा आपका माइग्रेट हो जाएगा। तो गाइस जब तक मेरा MacBook Pro M1 Max जो है वो सेटअप हो रहा है, मैं आपको इन दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस है और सिमिलैरिटीज है वो बता देता हूँ। सबसे पहली बात, यहाँ पे जो design, build quality, body, everything is exactly the same, ports भी एग्जैक्टली सेम है, इनमें कोई भी आपको फर्क देखने नहीं मिलेगा। पहचानना यहाँ पे नामुमकिन है जिस देख के कि कौन सा M1 Pro है, कौन सा M2 Pro है, कौन सा M1 Max है। और क्योंकि यहाँ पे कलर भी सेम है मेरे पास, तो बहुत ही मुश्किल होने वाली है हमको इसको पहचानने में, इसलिए इसकी एक जगह फिक्स करनी पड़ेगी। स्पीकर, mic और कैमरा भी M2 Pro और M1 Max में एग्जैक्टली सेम है, display भी एग्जैक्टली सेम है, दोनों 1600 निट्स की पीक ब्राइटनेस पे लेके जा सकते हैं इस display को और दोनों ही प्रोमोशन डिस्प्लेज है। लेकिन गाइस वायरलेस टेक्नोलॉजी में फर्क है M2 Pro के अंदर आपको दो एडवांटेजेस मिलेंगे, एक वाईफाई 6E है इसके अंदर और M1 Max के अंदर वाईफाई 6 आपको मिलता है। 6E superior है अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन वैसा है और राउटर भी 6E वाला है तो M2 Pro के अंदर आपको बेनिफिट मिल सकता है। वहीं पे ब्लूटूथ वर्जन की बात करें तो M2 Pro के अंदर आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.3 है, M1 Max के अंदर 5.0 है। ये दोनों ही चीजों की वजह से मेरे काम में बिल्कुल भी कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं आने वाला है और मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। बैटरी और Charging के अंदर भी कोई डिफरेंस आपको देखने नहीं मिलेगा। पिछले वीडियो में मैंने जैसे आपको बताया था M1 Pro और M2 Pro के अंदर एप्पल क्लेम करता है कि M2 Pro में आपको एक घंटा ज्यादा बैटरी लाइफ मिलती है, लेकिन फाइनल कट प्रो के रेंडर के टाइम पे हमने देखा कि M2 Pro की बैटरी ज्यादा ड्रेन हुई है, जबकि मेरा M1 Pro जो है कम बैटरी हेल्थ पे था। अभी यहाँ पे मैं सिमिलर चीज एक्सपेक्ट करता हूँ तो फाइनल कट के टाइम पे देख लेंगे। बाकी दोनों में ही 140 वॉट का चार्जर मिलता है, दोनों ही इक्वली फास्ट चार्ज हो जाएंगे आपके। अब यहाँ पे जो सबसे बड़ा डिफरेंस है वो है Specifications के अंदर। M2 Pro के अंदर M2 Pro chipset है, 16 जीबी का रैम है और 512 जीबी का SSD है, जबकि M1 Max के अंदर आपको M1 Max chipset मिलता है, 1 टेराबाइट की SSD मिलती है और 32 जीबी का रैम मिलता है। तो रैम यहाँ पे डबल है, स्टोरेज भी डबल है। M2 Pro के इस मॉडल के अंदर जो इसका बेस मॉडल है आपको 12 कोर का सीपीयू और 19 कोर का जीपीयू मिलता है, 12 एंड 19 कोर्स, जबकि M1 Max के अंदर आपको 10 कोर का सीपीयू लेकिन 32 कोर का जीपीयू मिलता है इस पर्टिकुलर मॉडल के अंदर। दोनों के अंदर ही 16 कोर का न्यूरल इंजन है, लेकिन जो मेमोरी बैंडविड्थ है वो M2 Pro के अंदर 200 जीबीपीएस है और M1 Max के अंदर 400 जीबीपीएस है। तो यहाँ पे डबल मेमोरी बैंडविड्थ आपको मिलती है M1 Max के साथ। और मीडिया इंजन के अंदर भी दोनों में डिफरेंस है। M2 Pro के अंदर आपको single video decode engine, single video encode engine और single ProRes decode and encode engine मिलता है, जबकि M1 Max के अंदर आपको सिंगल वीडियो डिकोड इंजन लेकिन टू वीडियो एनकोड इंजन मिलते हैं और two ProRes decode and encode engine मिलते हैं। तो यहाँ पे वीडियो एडिटिंग में हो सकता है ये बेटर साबित हो। अब ये जो स्पेसिफिकेशन के अंदर डिफरेंसेस मैंने आपको बताया, ये actual day to day life में आपको कैसे इफेक्ट करेंगे। जब आप वीडियो एडिटिंग वगैरह करते हो, सबसे हैवी टास्क हम लोग वही करते हैं, तो वो हम चेक करते हैं और SSD की स्पीड भी चेक करते हैं। अब ये बात तो आप जानते हैं गाइस के जो ब्लैक मैजिक स्पीड टेस्ट है उसका M1 Pro winner था, M2 Pro हार गया था क्योंकि एप्पल ने SSD की स्पीड कम कर दिया। लेकिन M1 Max में हमको कितनी मिलती है, ये वन टेराबाइट वाला है, 512 वाला है, तो वो भी हम चेक कर लेंगे। स्पीड टेस्ट यहाँ पे स्टार्ट करते हैं दोनों के ही अंदर एक साथ। तो यहाँ पे रीड और राइट स्पीड दो तीन बार इसको करने दीजिए, उसके बाद मैं आपको जो है बताऊंगा रिजल्ट फाइनल क्या निकल के आता है। तो ये अराउंड जो है 3200 से 3500 के मार्क पे ही रहता है जो हमारा M2 Pro है। ये तो 3000 से कम है in fact read speed, anyways 3000 के आसपास होती है रीड और राइट। लेकिन M1 Max की स्पीड आप देखेंगे तो यहाँ पे ये ऑलमोस्ट 6000 की राइट स्पीड है और साढ़े पांच हजार की जो है रीड स्पीड हमको निकाल के दे रहा है, जो कि हमारे M1 Pro से भी ज्यादा है। तो यहाँ पे और फास्ट जो हार्ड डिस्क है, SSD है, वो इस्तेमाल की गई है M1 Max के अंदर। तो guys black magic speed test का रिजल्ट तो आपके सामने है। स्पेक्स का जो कंपैरिजन है वो मैं बता चुका हूं कि कौन सा ज्यादा पावरफुल है M1 Max। लेकिन जो एक्चुअल हमारा वीडियो रेंडरिंग कंपैरिजन है फाइनल कट प्रो का, जिसके लिए मैंने अपने ऑफिस के लिए जो है ये मैकबुक खरीदा है, उसमें क्या हमारा M1 Max M2 Pro के मुकाबले बेटर है या फिर M2 Pro better साबित होता है, ये चेक करेंगे। M2 Pro हमारे पिछले वीडियो में ही M1 Pro से हार चुका है, तो M1 Max से तो ऑब्वियसली बात है हारेगा, लेकिन कितने मार्जिन से हारेगा ये मुझे चेक करना है। तो चलिए करते हैं हमारा फाइनल कट प्रो का स्पीड टेस्ट। तो अब गाइस हम लोग कर रहे हैं इसका असली मुकाबला फाइनल कट प्रो का कंपैरिजन। उसके पहले मैं बता देता हूं, ये देख सकते हैं आप यहाँ पे MacBook M2 Pro 16 GB RAM और यहाँ पे MacBook M1 Max या Apple M1 Max chipset और थर्टी टू जीबी रैम, ताकि आपको क्लियर हो जाए कि कौन सा मैकबुक कौन सा है। कुछ लोगों को शक भी होता है ये वॉलपेपर क्यों लगाया, वो वॉलपेपर क्यों लगाया। अरे भाई वॉलपेपर लगा के थोड़ी आपको धोखा देना है। तो यहाँ पे ये है M2 Pro और ये है M1 Max। अब यहाँ पे दोनों डिवाइसेस जो है मैंने चार्ज करके हंड्रेड परसेंट रखा है, दोनों के चार्जर हम यहाँ पे जो है एक साथ निकाल देंगे। तो ये चार्जर गए और यहाँ पे मैं आपको दोनों की जो बैटरी है वो भी बता देता हूँ कि it is one hundred percent charge on both MacBooks. तो हम यहाँ पे बैटरी का कितना ड्रेन होता है फाइनल कट का वीडियो रेंडर करने में वो भी चेकआउट करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले जो चीज हम चेक करेंगे वो ये है कि दोनों मैक्स में सेम प्रोजेक्ट ओपन है, 18 मिनट्स 4 सेकंड का, 18 मिनट्स 4 सेकंड का नथिंग फोन 2 का रिव्यू है मेरा। और यहाँ पे देख सकते हैं आप कि स्क्रबिंग जो है दोनों के अंदर एक्जैक्टली सेम है, एकदम स्मूथ है। थ्री लेयर वाला एक ये प्रोजेक्ट है और फोर के वाला प्रोजेक्ट है। अब यहाँ पे हम इनको रेंडर करेंगे और रेंडरिंग के टाइम पे मैं आपको दोनों के अंदर जो एक्सपोर्ट साइज है फाइल का वो भी बता देता हूँ। तो यहाँ पे हम इसकी सेटिंग में चले जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेटिंग में जाके कि दोनों में एक्जैक्टली सेम है सब कुछ सेटिंग्स वगैरह। ये 8.43 जीबी, 8.43 जीबी। अब हम दोनों पे साथ में जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पे उसके बाद हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे इन थ्री टू वन गो। और यहाँ पे एक्सपोर्टिंग जो है दोनों में शुरू हो गई। ये बैकग्राउंड टास्क वाला जो विंडो है मैं ओपन कर देता हूँ। यहाँ पे मैं स्टॉप वॉच को शुरू कर देता हूँ। आपके सामने है ये वन परसेंट पे है, ये भी वन परसेंट पे है। अब देखते हैं कि कौन पहले इसको कंप्लीट करता है। M2 Pro से M1 Pro जीत गया था तो M1 Max तो जीतेगा ही डेफिनेटली मुझे लगता है, लेकिन कितने मार्जिन से जीतेगा वो देखना है। ये सेम प्रोजेक्ट के लिए नाइन मिनट्स टेन सेकंड्स और नाइन मिनट्स थर्टी सेकंड्स जो है M1 Pro और M2 Max का रिजल्ट था, बीस सेकंड का फर्क था। अब यहाँ पे मैक्स वाली चिपसेट जो है M1 Max जिस पे मैंने इन्वेस्ट किया है पैसे अपने, वो कितना फास्ट करती है रेंडर, ये हमको चेक करना है। तो यहाँ पे गाइस काफी शॉकिंग जो रिजल्ट्स है वो निकल कर आए। शॉकिंग तो नहीं, चलो एक्सपेक्टेड था, लेकिन फिर भी ये ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट पे पहुंच गया है फाइव मिनट टेन सेकंड्स के आसपास, और ये जो है फिफ्टी परसेंट पे ही है M2 Pro वाला हमारा। तो ये जो है परफॉर्मेंस में डिफरेंस है और डेफिनेटली ज्यादा पैसे की वैल्यू मुझे ये निकाल के दे रहा है एट अ लोअर प्राइस, क्योंकि मैंने जैसे आपको बताया थर्टी थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस है। यहाँ पे नाइन्टी थ्री पे है, नाइन्टी फोर, अभी इसको पूरा हंड्रेड होने देते हैं, आपके सामने ही इसको जो है हंड्रेड परसेंट करते हैं। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हो गया है। मैं एक लैप दबा देता हूँ ताकि फाइव मिनट थर्टी फोर सेकंड पे हमको पता है कि इसका जो वीडियो है ये वाला ये कंप्लीटली रेंडर हो गया। और इस वाले पे हम देखेंगे पूरा कंप्लीट हो गया कि कितने मिनट पे इसकी वीडियो रेंडर होती है। वही नाइन मिनट थर्टी सेकंड्स के आसपास होगा, क्योंकि पहले मैं इसका टेस्ट कर चुका हूँ एम वन प्रो के साथ। तो गाइस यहाँ पे नाइन मिनट्स हमारे स्पीड टेस्ट के हो चुके हैं और ये नाइन्टी टू परसेंट पे है। नाइन मिनट्स थर्टी सेकंड्स तक हम वेट करेंगे, देखेंगे कि उतना ही ले रहा है कि ज्यादा टाइम ले रहा है। और एक चीज मुझे यहाँ पे चेक करनी है कि बैटरी कितनी ड्रेन हुई है। तो ये नाइन्टी एट परसेंट पे है, जो हमारा एम वन मैक्स वाला है उसी टाइम पे चेक करना चाहिए था, शायद नाइन्टी नाइन होता। एनीवेज दो परसेंट यहाँ पे बैटरी ड्रॉप हुई है। यहाँ पे भी जो है कितनी परसेंट बैटरी ड्रॉप हुई है हम चेक करेंगे, भी नाइन्टी फाइव है और ये हंड्रेड परसेंट हो गया। तो इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ। Nine minutes thirty seconds, five minutes thirty four seconds, तो कितना डिफरेंस है दोनों में, थ्री मिनट्स फिफ्टी फाइव सेकंड्स का। और यहाँ पे ये अपनी वीडियो जो है नथिंग वाली रेंडर हो गई और इसमें बैटरी वन परसेंट ड्रॉप हुई है, तो इसमें भी वन परसेंट हुई होगी, लेकिन मैंने चेक करने के लिए जो है चार मिनट देर कर दी, तो ऑलमोस्ट सिमिलर बैटरी का परफॉर्मेंस है, लेकिन परफॉर्मेंस किसका बेटर है वो आपको पता चल गया। तो गाइस शॉकिंग रिजल्ट्स थे फाइनल कट प्रो के रेंडरिंग टेस्ट के, और मेरा तो पूरा पैसा वसूल हो गया, क्योंकि जो पैसा मैंने इसमें डाला है उससे हमारे जो ऑफिस का स्टाफ है वो भी बहुत खुश है कि भाई अब तो वीडियो एडिटिंग में और मजा आने वाला है, क्योंकि कहीं ना कहीं सोलह जीबी रैम थोड़ा कम पड़ रहा था, तो बत्तीस जीबी रैम में और जो है फायदा हो जाएगा और वीडियो एक्सपोर्ट भी जल्दी हो जाएगी। 18 मिनट की वीडियो जो है साढ़े पांच मिनट के आसपास इसने एक्सपोर्ट कर दी M1 Max ने, जबकि M1 Pro और M2 Pro का परफॉर्मेंस थोड़ा सिमिलर ही था, समझो 20 सेकंड का फर्क था, और M2 Pro ने जो है साढ़े नौ मिनट के आसपास वो वीडियो को रेंडर किया है। तो डेफिनेटली गाइज यहाँ पे जो there is no replacement for displacement जैसे बोलते हैं कार्स के मामले में, जितना बड़ा इंजन है उतना आपको ज्यादा पावर मिलेगा, तो वही चीज हमको M1 Max में मिलती है। और M1 Max के लिए जाना जो है समझदारी भी है। अब आपको Pricing वगैरह बता देता हूँ, अवेलेबिलिटी बता देता हूँ, कहाँ से मैंने लिया, आप कहाँ से ले सकते हैं। वैसे पिछले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था। तो ये जो वेबसाइट आपको नजर आ रही है गाइज आपके स्क्रीन पे, इसमें मैंने यहाँ पे तीन ऑफर्स है वो मैं आपको बता देता हूँ तीनों ऑफर्स। और यहाँ पे जो M1 Max chipset है वो आप देख सकते हैं, 10 core CPU, 32 core GPU, 1 TB SSD, और ये यहाँ पे इसका SKU number होता है, ये आप चेक कर सकते हैं कौन सा मॉडल है, कितना रैम है, क्या है, जो मैं एग्जैक्टली बता रहा हूँ वही है या कुछ और है। ये एप्पल ऑथराइज रीसेलर है iSense नाम के, और इनका महाराष्ट्र में दो तीन स्टोर्स है। आप चाहे तो उनके स्टोर्स भी विजिट कर सकते हो, वहां से भी ऑफलाइन आप परचेस कर सकते हो, ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हो, क्योंकि एप्पल ऑथराइज रीसेलर है, ओरिजिनल चीज आपको मिलने वाली है। और एप्पल की वारंटी है वन ईयर की, जैसे मेरे मैकबुक पे मुझे मिली है। Two lakh twenty nine thousand nine hundred इसकी प्राइस है, जो कि है MacBook Pro M1 Max। और वही प्राइस अगर आप देखते हो M2 Pro की, तो M2 Pro की प्राइस रहती है two lakh fifty thousand rupees, तो थर्टी थाउजेंड रुपीज आपके यहाँ पे बच रहे हैं। अगर सेम परफॉर्मेंस नहीं, बहुत ज्यादा बेटर परफॉर्मेंस चाहिए और पैसे बचाना है तो इसके लिए जाइए। और आपको थोड़ा बेटर परफॉर्मेंस चलेगा लेकिन पैसे ज्यादा बचाने हैं तो आपको जाना चाहिए या तो वन टेराबाइट वाला M1 Pro या तो बेस वाला पांच सौ बारह जीबी वाला M1 Pro, जो one fifty nine nine hundred का है, या फिर सिर्फ सेवन थाउजेंड और देखिए आप one sixty five three hundred में M1 Pro ले सकते हैं, which is better than M2 Pro। पैसे भी आपके बहुत ज्यादा बच रहे हैं इसके अंदर। और M1 Pro base version के अंदर तो MacBook Pro M2 Pro के बेस वर्जन से ऑलमोस्ट नाइनटी थाउजेंड बच रहे हैं। और अगर आप वन टीबी वाला लेते हो M1 Pro तो उसमें तो आपके और ज्यादा पैसे बचेंगे, क्योंकि एप्पल पे जब आप अपग्रेड करते हो नए वाले M2 Pro पे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज आपको SSD का ज्यादा देना पड़ता है। तो आप सच में एकदम हार्ड कोर मशीन चाहते हो जो सालों साल आप यूज करें और ढाई लाख का आपने बजट बनाया था तो two twenty nine nine hundred में M1 Max लेना। लेकिन अगर पैसे बहुत ज्यादा बचाने हैं और एकदम हार्ड कोर बहुत ज्यादा सालों के लिए नहीं चाहिए तब आप M1 Pro one terabyte या फिर फाइव वन टू जीबी के लिए जा सकते हैं, वो भी M2 Pro के मुकाबले बेटर है। तीनों जो डिवाइसेस मैंने आपको सजेस्ट किए यहाँ पे उसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हो। पिछला वाला वीडियो भी देख सकते हो फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग कि M1 Pro M2 Pro के मुकाबले बेटर क्यों है। और ये लोग एप्पल ऑथराइज रीसेलर है, तो ऐसा नहीं कि ये जो प्रोडक्ट्स है मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ, आप चाहे तो M2 Pro भी इनसे ले सकते हैं जो कि two forty nine nine hundred का आपको मिलेगा। तो ये थी कहानी दोस्तों M1 Max versus MacBook Pro M2 Pro की। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.